हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। तो प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में हम आपके लिए क्लास 12th के बायोलॉजी का टॉप 70 इंपॉर्टेंट हम लोग vvi ऑब्जेक्टिव प्रश्न लेकर आए हैं, जो आपके बोर्ड एग्जाम 2025 के लिए काफ़ी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए प्यारे साथियों, शुरुआत करते हैं। आप सभी अंत तक वीडियो को देखिए, ठीक है ना। चलिए, तो पहला प्रश्न देखिए आपका है, आवृत बीजी पौधों के भ्रूण पोष में गुणसूत्रों की संख्या यानी सूत्र गुणिता उसकी क्या होती है? तीन एन के रूप में रहता है, तीन एन के रूप में, ठीक है ना। ऑप्शन सी हो जाएगा आपका। दूसरा क्वेश्चन है, युग्मक सामान्यतः किस प्रकार के होते हैं? युग्मक जो होते हैं ये किस प्रकार के होते हैं? तो ये एक गुणक होते हैं, यानी कि हैप्लोइड होते हैं। एक गुणक को क्या कहते हैं? हैप्लोइड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए प्यारे दोस्तों, अगला क्वेश्चन है आपका, काजू निम्नलिखित में से कैसा फल कहलाता है? इसे हम लोग नट कहते हैं। क्या कहते हैं? नट। अगला क्वेश्चन है आपका, जब संतति की उत्पत्ति यानी जब संतति की उत्पत्ति एकल जनक के द्वारा होती है, यानी एक, आ, एक के द्वारा होती है, एकल जनक है ना, एकल जनक के द्वारा होती है, तब यह क्या कहलाती है? तो अलैंगिक जनन। क्या अलैंगिक जनन कहलाती है? अलैंगिक ज-, जनन में एक जीव भाग लेते हैं और संतान की उत्पत्ति करते हैं, ठीक है। अलैंगिक जनन ज-, जन, जनक के अंतर्गत आते हैं जितने भी बैक्टीरिया है, छोटे जीव हैं, वो आते हैं। और लैंगिक जनन में दो जीव भाग लेते हैं, ठीक है, जैसे कि हम लोग में लैंगिक जनन होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, और पेड़ पौधों में भी लैंगिक ही जनन होता है, ठीक है। पुष्प में, फूल में भी क्या होता है? लैंगिक जनन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा जंतु उभयलिंगी नहीं है? उभयलिंगी नहीं है तो घरेलू मक्खी जो है प्यारे, ये आपका उभयलिंगी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला है, स्त्री दल चक्र बना है किससे? स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी, उपयुक्त सभी। सही जवाब उपयुक्त सभी हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका, भ्रूण पोष वाले बीजों को क्या कहा जाता है? एंडोस्पर्मिक कहा जाता है। प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कीजिएगा और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस चैनल का सदस्य बन जाइए, ठीक है। अगला है आपका, अगुणित भ्रूण पोष निम्नलिखित में से किसकी विशेषता है? अनावृत बीजी की है। अगला है, किस फल का बीज चोल खाया जाता है? जायफल, लीची, शरीफा, इनमें से सभी आपका राइट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एनीमोफिली नामक परागण किसके द्वारा होता है? हवा के द्वारा होता है एनीमोफिली। और एक होता है एंटोमोफिली, वो होता है आपका कीट के द्वारा होता है, ठीक है। एक स्वस्थ महिला के पूरे जीवन काल में उत्पन्न कुल अंडों की संख्या 400 होती है, 400। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका क्या है, परिपक्व शुक्राणुओं के शीर्ष पर एक टोपीनुमा संरचना पाई जाती है, उसे एक्रोसोम बोलते हैं, एक्रोसोम। सर्टोली कोशिकाएं पाई जाती है। तो प्यारे दोस्तों सही जवाब हो जाएगा आपका वृषण में। क्या हो जाएगा? वृषणों में। अगला है आपका ग्राफियन फॉलिकल पाए जाते हैं, तो ये पाए जाते हैं मादा मानव के अंडाशय में, मादा मानव के अंडाशय में। गैमीट निर्माण को क्या कहते हैं? गैमीट को कहते हैं युग्मक। तो युग्मक के निर्माण को युग्मक जनन यानी गैमीटोजेनेसिस बोलते हैं। तो युग्मक को अंग्रेजी में गैमीट बोलते हैं, तो घबराना नहीं है, इसी तरह से क्वेश्चन आ जाता है। जनसंख्या अधिक होने से प्रति व्यक्ति की आय, यहाँ पर कर लीजिए, आय कम हो जाएगी, आय ज़्यादा हो जाएगी, जन जनसाधारण स्वास्थ्य अच्छा हो जाएगा, इनमें से सभी। तो हो जाएगा प्रति व्यक्ति की आय कम हो जाएगी, आय कम हो जाएगी, ठीक है ना। बढ़ रही मानव भ्रूण का पहला संकेत क्या है? तो इसका है स्टेथोस्कोप द्वारा हृदय ध्वनि को सुनकर। तो ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, यही option number B. Next question है, एक संकर का जीनो जीनोटिपिक यानी जीनोटाइप अनुपात क्या होता है? एक संकर संकरण का जीनोटाइप अनुपात एक अनुपात दो अनुपात एक होता है। अगर पूछेगा फिनोटाइप अनुपात तो तीन अनुपात एक होगा, ठीक है। एक ही स्थान पर उपस्थित रहने वाले जीन जिनकी विभिन्न अभिव्यक्ति हो उसे कहते हैं बहुअलील। तो आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन, द्विविध संकर क्रॉस का फिनोटाइपिक यानी फिनोटाइप अनुपात क्या होता है? तो तिरानवे इकतीस याद रखिए, यानी नौ अनुपात तीन अनुपात एक होगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। तो प्यारे दोस्तों आपको इस बीस प्रश्न को अच्छे तरीके से याद कर लेना है और नेक्स्ट वीडियो में हम इसे इक्कीस नंबर से बताएंगे, ठीक है। और वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके बताइएगा। तो फिर मिलते हैं हम लोग नए वीडियो में आप सभी के साथ। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा सभी स्टूडेंट।